जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरे ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with Dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन सकते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं, जिसका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उस लिंक पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। कर्नाटक में नाक कट चुकी है। मध्य प्रदेश में चुनाव से पहले फाइलों में आग लगने लगी है। मतलब शिवराज के मंत्रालय में आग का तमाशा चल रहा है। सरकार की विदाई से पहले करप्शन के सबूत मिटाने का सिलसिला शुरू हो गया है। साथ ही साथ rss ने भी अब तो नसीहतें देना भी शुरू कर दिए हैं। कुल मिलाकर साफ दिख रहा है कि फलाने की हालत उस टेंट वाले जैसी हो गई है जिसका शामियाना फाड़ दिया गया है। दुल्हन फरार है और बाराती गायब है। दूसरी तरफ डंकापति का पूरी दुनिया में अलग से डंका बज रहा है। दोस्तों, twitter के फाउंडर और फॉर्मर सीईओ jack dorsey ने नए भारत की मौजूदा डेमोक्रेसी पर बेहद संजीदा सरकाज्म यानी कटाक्ष करते हुए मोदी सरकार पर धमकी और दबाव का इल्जाम लगाया है। दोस्तों, twitter के फाउंडर jack dorsey का इल्जाम है कि किसान आंदोलन के वक्त मोदी सरकार ने twitter पर दबाव बनाया था कि हमारी गोद में गोदी मीडिया बनकर रहो, वरना भारत में तुम्हारा कार्यालय बंद कर देंगे। मोदी सरकार ने twitter से कई ऐसे पत्रकारों के अकाउंट्स बंद करने के लिए कहा था जो सरकार के क्रिटिक्स थे, और ऐसा ना करने पर twitter को बंद करने और एम्प्लॉइज के घर छापे मारने की धमकी भी दी थी। अब शायद twitter के फाउंडर jack dorsey का भी कोई औरंगजेब से कनेक्शन निकाला जाएगा, पर दुनिया को पता चल चुका है कि दुनिया की सबसे बड़ी सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक कंट्री में कैसे डेमोक्रेसी की मदर सिस्टर करी जा रही है। झूठ बोलकर संसद में राजदंड स्टैब्लिश करने वाले सस्ते राजा दुनिया भर में मुल्क की नाक कटवा रहे हैं और इंडियन डेमोक्रेसी को बदनाम कर रहे हैं। मतलब तानाशाही की सारी हदें पार कर दी गई हैं। आम जनता की आवाज को कुचलने के सारे पैतरे अपनाए जा रहे हैं। सोचिए, अगर सरकार twitter पर दबाव बना सकती है तो और क्या-क्या कर सकती है। Mother of democracy G twenty के मुखिया और विश्व गुरु भारत की सरकार का दुनिया भर में डंका बज रहा है।
twitter के फॉर्मर सीईओ jack dorsey ने दो टूक कहा है कि मोदी सरकार ने twitter पर एक्शन लेने, उनके कर्मचारियों पर छापा मारने की सिर्फ धमकी ही नहीं दी, बल्कि ऐसा किया भी है। खैर, भारत में ये बात सभी जानते हैं। इस अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी को मुल्क अभी भी झेल रहा है, पर अब तमाम जानकारों का मानना है कि नरेंद्र मोदी सरकार की जमीन लगातार खिसक रही है। शायद इसीलिए bjp के डबल इंजन वाले मध्य प्रदेश का सचिवालय सुलग रहा है। शिवराज सरकार के काले कारनामों वाली कोविड काल की फाइलें, नर्सिंग घोटाला, वनाधिकारी कानून और ईओडब्ल्यू लोकायुक्त को करी गई करप्शन की शिकायतें सब जलकर खाक हो गई हैं। एक ही रात में बीते नौ साल से यही हो रहा है। रफाल डील की फाइलें भी गायब हो चुकी हैं। आने वाले दिनों में नरेंद्र मोदी सरकार के हर घोटाले की फाइल गायब हो सकती है, लेकिन इस डिजिटल दौर में हर कदम के निशान मिल ही जाते हैं। दोस्तों, जब दुनिया भर में नालायकों का डंका बजने लगे तो समझ लें कि मुल्क की सियासत बदलने वाली है। 2014 से पहले भारत के नजदीकी सभी मुल्क pakistan, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, म्यांमार पर भारत का दबदबा था। कारोबार तक में चीन पीछे था। 2014 के बाद भारत को इन सबने निकाल फेंका है और चीन न सिर्फ कारोबार में बल्कि सारी बातों में इन्फ्लुएंसर हो गया है। चीन रूस के साथ है। बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, म्यांमार, श्रीलंका, मालदीव, मलेशिया चीन के साथ हैं। pakistan तो है ही। श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश, नेपाल ही नहीं, भूटान भी वन चाइना पॉलिसी का सपोर्ट कर चुके हैं। मतलब लद्दाख, उत्तराखंड, अरुणाचल, अक्साई चीन, मानसरोवर, नागालैंड, मणिपुर पर चीन की नजर है। दुनिया ने साफ कह दिया है कि वन चाइना पॉलिसी को मानो, मतलब राष्ट्रवादी हिंदू राष्ट्र वालों ने दुर्गति कर दी है। रूस pakistan में उतर गया है। साहिब के चलते डिप्लोमेटिक और स्ट्रैटेजिक हालात इतने पतले हो गए हैं कि pakistan का खुलकर विरोध भी नहीं हो पा रहा है। और भूटान, नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश और श्रीलंका ने भारत पर मुकदमा ठोक रखा है। चीन सुपर पावर के तौर पर आगे बढ़ रहा है। नेटो के पास पैसे नहीं हैं। इधर मुल्क में किसान तबाह हैं, नौकरियों में बेतहाशा छटनी हो रही है, युवा बेरोजगार हैं, जनता को अनपढ़ गंवार रखने की मुहिम तेजी से चल रही है।
उधर कनाडा ने 700 इंडियन स्टूडेंट्स को कनाडा से बाहर निकाल दिया है। छप्पन इंची सीने वाले चुप्पी साधे बैठे हैं। एक तरफ डोकलाम से लेकर गलवान तक भारत चीन की सरहद पर पिछले कुछ वक्त से तनाव बढ़ा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ चीन भारत के ट्रेडिशनल खाड़ी दोस्त मुल्कों के साथ अपने रिश्तों को मजबूत कर रहा है। विश्व गुरु कितना भी अपने आप को ग्रेट पावर कहें, लेकिन कुछ नहीं कर पा रहे हैं। चीन भारत के ट्रेडिशनल पार्टनर के यहाँ अरबों डॉलर का इन्वेस्टमेंट कर रहा है। जाहिर सी बात है कि चीन ऐसा करके भारत के इन्फ्लुएंस को कम कर रहा है, क्योंकि जहाँ इन्वेस्टमेंट बढ़ता है वहाँ दोस्ती भी बढ़ती है। नया भारत चीन की तरह खाड़ी मुल्कों में बड़े समझौते नहीं कर पा रहा है, क्योंकि भारत की मौजूदा सरकार मुसलमानों को सबक सिखाने में बिजी है। वो अभी भी मुगलों से जंग लड़ रही है, जिसके चलते भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की इकोनॉमी के हालात बहुत ही खराब हो चुके हैं। वहीं चीन की बात करें तो उसकी अर्थव्यवस्था तकरीबन 17 ट्रिलियन डॉलर की है, जबकि भारत करीब 3 ट्रिलियन डॉलर पर है। चीन के पास पैसा है, टैलेंट है, जिसका वो इस्तेमाल कर रहा है और चीन सेंट्रिक दुनिया की तरफ कदम बढ़ा रहा है। भारत में अभी पूरा टैलेंट हिंदू मुसलमान वाले तमाशे में लगा हुआ है। पूरी दुनिया में भारत में हो रहे मुसलमानों के साथ बर्ताव पर लगातार सवाल उठ रहे हैं और हकीकत यह है कि भारत में मुसलमानों के साथ जो हो रहा है उसका असर फॉरेन पॉलिसी पर पड़ रहा है। दुनिया के तमाम मुल्कों को भारत में इस्लाम मजहब खतरे में दिखाई दे रहा है, जो भारत के लिए अच्छा नहीं है। नूपुर शर्मा केस में भारत को खाड़ी मुल्कों से आलोचना का सामना करना पड़ा था। दोस्तों, सऊदी अरब भारत का चौथा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। सऊदी अरब और भारत के रिश्ते मोदी सरकार में कई मोर्चों पर अच्छे हुए हैं, लेकिन यूक्रेन और रूस में छिड़ी जंग के बाद से बदलते वर्ल्ड ऑर्डर को लेकर चीजें काफी तेजी से बदल रही हैं। दुनिया के सबसे बड़े तेल प्रोड्यूसर देश सऊदी अरब और सबसे ज्यादा फ्यूल खपाने वाले देश चीन के बीच रिश्तों का बेस अभी तक तेल ही रहा है, लेकिन अब उन दोनों मुल्कों के बीच रिश्तों की तस्वीर बदल रही है। सैटरडे संडे को सऊदी अरब की कैपिटल रियाद में हुए दसवें अरब चीन बिजनेस समिट में दोनों मुल्कों ने अपने रिश्तों को नई ऊंचाई देने की कोशिश करी है। इस सम्मेलन में दोनों मुल्कों के बीच 10 अरब डॉलर के समझौते भी हुए हैं। अब अहम बात यह है कि पिछले हफ्ते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सऊदी अरब के प्रधानमंत्री mohammed bin salman ने फोन पर बात करी थी। दोनों नेताओं ने आपसी रिश्तों को रिव्यू किया था। दिलचस्प बात यह है कि चीन की तरफ से ईरान और सऊदी अरब के बीच डिप्लोमेटिक रिश्ते बहाल कराए जाने के बाद नरेंद्र मोदी और सऊदी अरब के प्रधानमंत्री mohammed bin salman की ये पहली बातचीत थी। पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और saudi crown prince की बातचीत के बाद ही सऊदी अरब ने चीन से अहम कारोबारी समझौते कर लिए हैं। इससे पहले सऊदी अरब ने श्रीनगर में जी ट्वेंटी की एक बैठक में अपने डेलीगेशन को नहीं भेजा था। श्रीनगर में जी ट्वेंटी की बैठक कराने पर pakistan ने काफी ऑब्जेक्शन दर्ज कराया था, जिसके बाद चीन, सऊदी अरब, turky और मिस्र ने अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स वहां नहीं भेजे थे। तो आपको बता दूं कि इस साल जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास है और नवंबर के महीने में नई दिल्ली में जी ट्वेंटी समिट होना है। खैर, चीन और सऊदी अरब की बात करें तो कुछ दिन पहले ही अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने सऊदी अरब का दौरा किया था और अब रियाद में चीन के इन्वेस्टर्स और कारोबारियों की भीड़ लगी हुई है। ये सब कुछ सऊदी अरब की बदलती प्रायोरिटीज के बारे में बहुत कुछ बताता है। मतलब सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो चीन और सऊदी अरब जिस तरह करीब आ रहे हैं वो भारत के लिए बड़ा झटका है, क्योंकि चीन भारत के लिए एक सिक्योरिटी खतरे के तौर पर देखा जाता है। चीन जिस तरीके से मिडिल ईस्ट में आगे बढ़ रहा है उसके मुकाबले भारत काफी पीछे खड़ा नजर आता है। नए भारत की bjp सरकार फिलहाल तो अपने ही मुल्कों के मुल्लों को टाइट करने में बिजी है। भारत सरकार चीन के बढ़ते दबदबे को रोकने के लिए क्या तैयारी करती है, इस पर कोई बात नहीं हो रही है। वहीं जानकारों की माने तो सऊदी अरब और चीन की दोस्ती का बेहद नेगेटिव असर भारत पर पड़ेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with Dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन सकते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं, इसका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे twitter, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा twitter हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।